हनुमान जी महाराज संकटों से छुड़ाते हैं और गणेश जी महाराज विघ्न से बचाते हैं। विघ्नों से बचना। अच्छा, विघ्न क्या है बताओ, विघ्न क्या है? हम लोग कहते हैं ना गुरुजी हमारे काम में विघ्न उत्पन्न ना हो। अवरोध को, ब्रेक को, रुकावट को ही विघ्न कहते हैं। अवरोध, ब्रेक, रुकना, इसको कहते हैं विघ्न। कोई काम चल रहा हो, जैसे हम कथा कर रहे, अब अभी जो वहां पर बैठे भूत नहीं था, कहां गया? ए भूत कहां गया? गायब हो गया क्या? चांदनी चौक के बाजार में तो नहीं घुस गया है, क्या हो भैया? जरा भूत पे कैमरा करो, ओ ठटरी के बड़े संस्कार वालों, कैमरा करो, कैमरा, भूत को दिखाओ कहां है, खड़ा हो जा, नहीं होगा। अरे बहन जी भग जाओ भाई, हाँ कहां है, खड़ा हो जा, नहीं होगा। बस इसी को विघ्न कहते हैं। अब बीच कथा में ये जो चिल्ला रहा था, इसी का नाम विघ्न है। तुम पूछो विघ्न क्या है? कथा चल रही, हम तो बढ़िया गणेश जी की महिमा सुना रहे, गीत गा रहे, गाइए गणपति जगबंदन, और बताओ भूत करो, हाँ, इसी का नाम विघ्न है। इन विघ्नों से बचने का एक ही उपाय है, गणेश चतुर्थी को आकर के गणेश जी के गले में दूबा की माला और मोदक डालकर गणपति बप्पा, गणेश जी के गले में दूबा की माला और मोदक का प्रसाद लगाकर जो भी दस दिनों तक, एक दिनों तक, डेढ़ दिनों तक गणपति की सेवा करेगा, गणपति भगवान की पूजा करेगा और गणेश जी के चरित्र को जीवन में उतारेगा, तो जैसे हनुमान जी का नाम लेने से भूत भग जाते हैं, जैसे गैस पास हो जाने के बाद पेट हल्का हो जाता है, वैसे ही तुम्हारे विघ्न भी हट जाएंगे और जिंदगी हल्की हो जाएगी। बोलो सीताराम, गणपति बप्पा। तो हनुमान जी का काम क्या? संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन क्रम बचन। हनुमान जी का काम संकटों से बचाना, गणेश जी का काम विघ्नों से बचाना। बोलो गणपति बप्पा। अच्छा, एक ये काम, गणेश जी का कोई दूसरा काम है? हाँ, रिद्धि सिद्धि को देने वाले गणेश जी हैं, बुद्धि को देने वाले गणेश जी हैं। बहुत से लोग हमने ऐसे देखे भारत में और विदेशों में, बल तो है बुद्धि नहीं है, <laughs> पैसा है पर बुद्धि नहीं है। कुछ लोगों के पास बुद्धि है सो पैसा नहीं है। हाँ, कुछ लोग कहते गुरु जी पहले के जमाने में लोग मिलते थे, शहरों में और गांव में क्या अंतर है? एक अंतर है, गांव के लोगों के पास काम नहीं है, शहर के लोग फ्री नहीं है। हाँ, हाँ, यहां किसी का किसी से कहो आ जाओ भैया कथा सुन लो कथा, गुरु जी हमें बहुत काम है। और अगर कथा सुनाने गांव में जाओ और सुना भैया क्या बताएं गुरु जी सब ठीक है कोई काम नहीं है, तो बड़ा विरोधाभास है। लेकिन गणेश जी क्या करते? गणेश जी की जो पूजा करता उसको बुद्धि मिलती है। और किसी के पास पैसा हो, शक्ति हो, बल हो, बुद्धि ना हो, समझ जाओ ड्राइवर ना हो तो गाड़ी किसी काम की नहीं। बोलो जय बजरंग बली। मकान हो पर मकान में रहने वाला कोई ना हो तो मकान किसी काम का नहीं। आदमी सुंदर हो पर चरित्र का ढीला हो तो सुंदरता किसी काम की नहीं। गाड़ी हो पर ड्राइवर ना हो, गाड़ी किसी काम का नहीं। नदी हो पर पानी ना हो, नदी किसी काम की नहीं। सूर्य निकला हो पर सूर्य की रोशनी ना हो, सूर्य किसी काम का नहीं। कथा हो पर कथा में भक्ति ना हो तो कथा किसी काम की नहीं। जीवन हो और जीवन में भगवान का, गुरु का आगमन ना हो तो जीवन किसी काम का नहीं। वैसे ही शक्ति हो, बल हो पर बुद्धि ना हो तो शक्ति भी किसी काम की नहीं है। तो बुद्धि चाहिए तो क्या करना है? एक ही काम, गाइए। हैं? क्या करना है? किस किस को बुद्धि चाहिए? जरा हाथ उठाओ। गाइए गणपति जगबंदन, दोनों हाथ उठा के गाओ। शंकर सुवना भवानी के नंदन, शंकर सुवना भवानी के नंदन, ओहो गाइए गणपति।
आइए गणपति गणपति। तो विघ्नों को मिटाने वाले, बुद्धि को बढ़ाने वाले देवता का नाम है श्री गणेश। क्या नाम है? बोलो बोलो, जोर से बोला। श्री गणेश गणपति बप्पा मंगल मूर्ति, गणपति बप्पा मंगल मूर्ति। जिनके पास बुद्धि नहीं होती उन्हें कोई भी उल्लू बना जाता। और आजकल का जमाना तो भाई साहब बहुत उल्टा है, सामने बनेंगे भाई, पीछे बनेंगे, समझ जाइए, सामने तो बनेंगे भाई, पीठ पीछे बनेंगे कसाई। ऐसा जमाना, ऐसे जमाने में बुद्धि की बड़ी जरूरत है। अच्छा, बुद्धि कैसे मिलेगी? गाइए गणेश भगवान की उपासना से। गणेश जी का अवतार कब हुआ? दो जगह कथा मिलती है। भाद्रपद की चतुर्थी को, शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को श्री गणेश भगवान का अवतार हुआ, इसलिए उसे गणेश चतुर्थी के नाम से जाना जाता है। बोलो गणेश भगवान की। और जो गणेश चतुर्थी से दस दिनों तक गणेश भगवान की उपासना, पूजा, मंत्र का जाप नियम करता है, उसके काम में आने वाले विघ्नों को विघ्न विनायक श्री गणेश भगवान दूर कर देते हैं। बोलो सीताराम। अब गणेश जी का जरा तीसरा काम सुनिए। बुद्धि देना तो गणेश जी का काम है, विघ्न मिटाना तो गणेश जी का काम है, रिद्धि सिद्धि देना भी गणेश जी का काम है। रिद्धि सिद्धि, हाँ, कोई आदमी कोई काम करे तो कई लोग, कई बार हम लोग गांव में कहते इनको तो इस काम में सिद्धि है। कई लोगों को चाय बनाने की सिद्धि होती है, कई लोगों को भोजन की एक विशेष डिश बनाने की सिद्धि होती है, कई लोगों को मंच लगाने की सिद्धि होती है, कई लोगों को गाने की सिद्धि होती है। जब वो राग गाते हैं तो वैसा ही माहौल बन जाता, उसको हम लोग कहते हैं सिद्धि। तो अपने काम में निपुणता प्राप्त करने को ही सिद्धि कहते। पढ़ने में अगर सिद्धि चाहिए, सफलता में सिद्धि चाहिए, काम में सिद्धि चाहिए, संसार में नाम में सिद्धि चाहिए, तो जो गणेश भगवान की उपासना करेगा वो रिद्धि भी पाएगा और सिद्धि भी पाएगा।